Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं मलाई मेथी मटर बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर रफली चॉप कर लिए हैं और आठ से नौ लहसुन की कलियाँ हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा है, जीरा और एक तेज़पत्ता। इन सबको मैंने रफली चॉप कर लिया है। और यहाँ पे मैंने एक कटोरी मेथी की पत्तियों को तोड़ के उन्हें काट लिया है। और यहाँ पे मैंने एक कटोरी हरी मटर इनको मैंने उबलने के लिए रख दिया है। तो ये बॉयल हो, अच्छे से उबल रहे हैं। तो आइए फ्रेंड्स बनाते हैं मलाई मेथी मटर। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पैन गरम होने के लिए रख दिया। इसमें मैं सरसों का तेल डाल दूँगी, दो से तीन टेबल स्पून। सबसे पहले हम इसमें जीरा डाल देंगे और लहसुन, अदरक और प्याज तीनों को एक साथ डाल के इनको हम स्टर फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इनको भूनना नहीं है, बस। और ये कटे हुए टमाटर हम इसमें डाल देंगे। सबको मैंने थोड़ी देर के लिए भून लिया था, एक मिनट के लिए भून लिया था। तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इनको हम ठंडा होने देंगे। फिर हम इनको तो फ्रेंड्स, इसको मैंने अच्छे से टमाटर प्याज का जो पेस्ट बना पीस लिया है। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन टेबल स्पून तेल गरम कर लिया है पैन में। तो ये जो मेथी काट के हमने रखी हैं, वो इसमें हम डाल के थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे। तो मेथी भी हमारी अच्छे से भून चुकी है फ्रेंड। अब ये जो हमने पेस्ट तैयार किया था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे, भून लेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, मैं ये तेज़ पत्ता डालना भूल गई थी, कोई बात नहीं, मैं इसको अभी डाल देती हूँ। और फ्रेंड्स, मैं इसमें ज़्यादा कोई मसाले नहीं ऐड कर रही हूँ, बहुत ही इसको सिंपल तरीके से मैं इसको बना रही हूँ मलाई मेथी को। अब मैं इसमें उबले हुए, अब मैं इसमें उबले हुए मटर डाल, तो मटर हमारे अच्छे से देखिए उबल चुके हैं, मैंने इसका पानी हटा दिया है। तो अब मैं इसमें ये मटर उबले उबले हुए मटर इसमें ऐड कर दूँगी।
और थोड़ा सा एक कटोरी के लगभग मैं इसमें पानी डाल दूँगी। ये मिक्सी जार में जो थोड़े से मसाले लगे हुए हैं, इसी में मैं थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से वॉश करके डाल दूँगी। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। मलाई डाल देंगे, क्योंकि मलाई मेथी है तो मलाई इसमें अच्छी से डालेंगे हम। तो इसमें मैं एक कटोरी के लगभग मलाई डाल रही हूँ। तो तो फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम इसको ढक देते हैं सब्ज़ी को। तो फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी बन चुकी। अब हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे, हाफ टेबल स्पून। ज़्यादा मसाले डाल के मैं ये सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ, बहुत सिंपल तरीके से बनाई हूँ। और सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। तो इसको मैं एक अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मलाई मेथी मटर बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और खुशबूदार बना हुआ है। अब मैं इसमें ऊपर से थोड़ा सा देसी घी मिला दूँगी। देसी घी डालने से और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है इसका। Thanks for watching.